नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, हम John Milton को लेकर एक Multiple choice questions की सीरीज को डिस्कस कर रहे हैं। इस सीरीज का दोस्तों ये हमारा सेवन्थ पार्ट है। छह पार्ट मैं आपके लिए पहले ही अपलोड कर चुका हूं, सेवन्थ पार्ट को हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों इसमें हम Comus जो वर्क है John Milton का, उस वर्क से ज़्यादातर मैं क्वेश्चंस को लेकर आया हूं। इसका जो फुल टाइटल है a masque presented at Ludlow Castle 1634 है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों, who is Comus in the work Comus. Comus work में Comus कौन है? देखिए ये दोस्तों Comus जो है वर्क का नाम भी है और इसके अंदर एक करेक्टर भी है जिसका नाम भी Comus है। आपके सामने ये चार ऑप्शंस हैं, हीरो जिसको हम प्रोटागोनिस्ट भी कहते हैं दोस्तों, विलेन जिसे हम एंटागोनिस्ट भी कहते हैं, it is only work name, ये सिर्फ एक वर्क नेम ही है, और नन ऑफ the above. ये दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस हैं। तो इसका करेक्ट आंसर जो है दोस्तों, इसका बी जो है वो करेक्ट आंसर है। मैं अब इस Comus के बारे में आपको थोड़ा बता देता हूं दोस्तों। ये Comus जो है इस वर्क के अंदर ये एक्सपर्ट है ब्लैक मैजिक का। इसके पास एक ड्रिंक होती है, उसको पिलाकर ये लोगों को अपना गुलाम बना लेता है। ये एक जंगल में रहता है, जो लोग भी उस जंगल से गुजर के जाते हैं उन लोगों को ये ड्रिंक ऑफर करता है और जो भी लोग इसकी ड्रिंक पीते हैं वो आधे इंसान और आधे जानवर में बदल जाते हैं। वो अपनी पुरानी जिंदगी के बारे में सब कुछ भूल कर इस Comus के गुलाम बन जाते हैं। तो इसका दोस्तों बी जो है वो करेक्ट आंसर है। I hope आपको ये समझ में आया है। बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। The literary form of Comus is. Comus की लिटरेरी फॉर्म क्या है? ये एक एपिक है, ये एक शॉर्ट स्टोरी है, ये एक एलेजी है, या फिर कोई मास्क है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं जो लिटरेरी फॉर्म्स है उसमें से एक मास्क भी होता है। अब ये मास्क होता क्या है? मास्क जो है दोस्तों एलिजाबेथन के टाइम पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर था। उस ये एक तरह का ड्रामेटिक एंटरटेनमेंट है। इसमें क्या होता था दोस्तों, जो रॉयल लोग हैं वो पार्टी ऑर्गेनाइज करते थे और रॉयल लोग ही उस पार्टी में पार्टिसिपेट करते थे। अब जो पार्टिसिपेंट हैं उस पार्टी के दोस्तों वो चेहरे पर अपना पूरा मास्क लगाकर आते थे। ये कोरोना वाला मास्क नहीं है जो मुंह को और सिर्फ आपकी नाक को कवर करता है, ये पूरे के पूरे फेस को कवर करता था। उस पार्टी में जो लोग भी पार्टिसिपेट करते थे दोस्तों वो फेस मास्क लगाकर करते थे। जो पूरा मास्क जो होता था वो पूरे फेस को कवर करता था। तो दोस्तों ये एक मास्क है John Milton के द्वारा लिखा गया। बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, who requested Milton to write Comus. Comus को लिखने के लिए मिल्टन से किसने रिक्वेस्ट की थी? इसके दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, हेनरी लुइस ने, जॉन डन ने, जॉर्ज हर्बर्ट ने और एंड्रयू मार्वेल ने। पहली बात दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, ये तीनों जो राइटर हैं ये कौन सी सेंचुरी से बिलोंग करते हैं दोस्तों? ये सेवनटीन्थ सेंचुरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और जो हेनरी लुइस हैं दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है, इन्होंने रिक्वेस्ट किया था जॉन मिल्टन से Comus लिखने के लिए। अब ये हेनरी लुइस जो हैं ये हैं कौन? ये दोस्तों कंपोजर हैं जिन्होंने Comus में दोस्तों म्यूजिक दिया है। इन्हीं इन्हीं ने रिक्वेस्ट की थी मिल्टन से Comus लिखने के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों, when Milton wrote Comus. Comus को मिल्टन ने कब लिखा था? तो दोस्तों डेफिनेटली इसका आंसर आपको पता ही होगा, मिल्टन ने जो है Comus को लिखा था सोलह सौ चौंतीस में। एक बार Comus को दोस्तों बिना टाइटल के पब्लिश किया गया था सोलह सौ सैंतीस में। सोलह सौ सैंतीस में जब इसे पब्लिश किया गया था तो Comus के ऊपर इसका टाइटल नहीं था, लेकिन जॉन मिल्टन ने इसे अपने पब्लिकेशन जो आया था, इनका पोएट्री कलेक्शन आया था सोलह सौ पैंतालीस में, उसमें दोस्तों इसको इंक्लूड इंक्लूड किया था विद टाइटल, ठीक है। तो पहली बार ये सोलह सौ पैंतालीस में पब्लिश हुआ था विद टाइटल, और उसके बाद सोलह सौ तिहत्तर में भी इसको विद टाइटल ही पब्लिश कराया गया था जॉन मिल्टन के द्वारा। अब ये दोस्तों बाकी ऑप्शंस हैं, मैं आपके रिवीजन के लिए बता देता हूं। जो सोलह सौ तीस है, इसमें जॉन मिल्टन का पहला प्रिंटेड वर्क आया था जिसका नाम था दोस्तों ऑन शेक्सपियर। सोलह सौ चौंतीस में लिखा गया था दोस्तों Comus, और सोलह सौ सैंतीस में आया था इनका बहुत ही फेमस वर्क जो है लिसिडस। और सोलह सौ चौवालीस के अंदर दोस्तों इनके दो फेमस वर्क आए थे, पहला Areopagitica और दूसरा ऑफ एजुकेशन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है बी, सोलह सौ चौंतीस। क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों, whose honour Milton wrote Comus. किसके ऑनर में मिल्टन ने Comus को लिखा था? पहला जोफ्री चौसर, दूसरा विलियम शेक्सपियर, तीसरा अर्ल ऑफ ब्रिजवाटर, यहाँ पे दोस्तों ऑफ भी है, Earl of Bridgewater becoming Lord President of Wales, और चौथा नन ऑफ the above. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो है वो है सी। तो ये इनके सम्मान में दोस्तों इन्होंने लिखा था Comus को, राइट। तो इसका करेक्ट आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, Comus transform himself to deceive the lady और द पीपल. लोगों को धोखा देने के लिए Comus दोस्तों अपना भेष बदलता था, स्पेशली द लेडी को धोखा देने के लिए इसने किसका भेष बदला था? जो लेडी है इस कहानी के अंदर दोस्तों वो जानी जाती है चेस्टिटी के लिए, उसको धोखा देने के लिए, उसको करेक्ट करने के लिए इस कॉमन ने किसका भेष बदला था? Comus ने किसका भेष बदला था दोस्तों? थायरेसिस का, सेफर्ड का, एनिमल का या फिर ए विलेजर का। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, इसके अंदर एक अटेंडेंट स्पिरिट है जिसने अपना भेष बदला था थायरेसिस के रूप में, और वो थायरेसिस कौन था? एक सेफर्ड था। ठीक है, अब ये Comus जो अपने जादू से बनाता था लोगों को, वो क्या बनाता था? एनिमल्स में कन्वर्ट कर देता था। वैसे तो वो कंप्लीट एनिमल नहीं होते थे, आधे इंसान और उनका सर जो होता था वो एनिमल्स का होता था। अब इस Comus ने दोस्तों द लेडी को धोखा देने के लिए एक साधारण विलेजर का भेष बनाया था। तो डी जो है इसका करेक्ट आंसर है। बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। Whom the attendant spirit call calls to undo Comus black magic और to free the lady from the magic chair. दोस्तों मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था, इसमें एक द लेडी है, एक लड़की है जिसको Comus धोखा देने के लिए अपना भेष बदलता है एक विलेजर के रूप में, एक साधारण गांव वाले के रूप में। वो उसको फंसाकर ले जाता है अपने महल में, और महल में ले जाकर दोस्तों वो उसे एक चेयर पर बिठा देता है जहां पर वो बंदी बन जाती है। लेकिन बाद में उस द लेडी के दो भाई और द थायरेसिस, जिसने दो, जो अटेंडेंट स्पिरिट है उसने भेष बदला हुआ है थायरेसिस का, वो हराकर Comus को भगा देते हैं। अब ये जो दोस्तों द लेडी होती है वो एक कुर्सी पर, मैजिक चेयर पर बंदी बनी हुई होती है। तो द अटेंडेंट स्पिरिट जो है वो किसी का आवाहन करता है इस लेडी को फ्री करने के लिए। वो किसका आवाहन करता है? तो दोस्तों वो आवाहन करता है नदियों की देवी का, जिसके पवित्र जल से वो मुक्त हो जाती है Comus के काले जादू से। तो वो पवित्र देवी जो है वो कौन है दोस्तों? सबसे पहला ऑप्शन है इसमें सेबरीना। सेबरीना एक अप्सरा है, एक देवी है नदियों की। तो दोस्तों ये जो है ए इसका करेक्ट आंसर है। जो इसमें ये बी आंसर है दोस्तों, ये कौन है? ये Comus की मदर है। ये कौन है दोस्तों? ये Comus की मदर है, जो एक विच है जो लोगों को अपने जादू से कन्वर्ट करती है किसमें? एनिमल्स में। बैकस जो है गॉड ऑफ वाइन है, साथ ही दोस्तों ये Comus के पिता भी हैं। और चौथा है दोस्तों जोब। जोब कहते हैं जुपिटर को, जो एंशियंट रोमन और इटालियन किंग ऑफ गॉड हैं। तो इसका दोस्तों करेक्ट आंसर जो है वो क्या है दोस्तों? ए इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 8 है whose son is Comus. Comus जो है किसका सन है? मैं आपको पिछले क्वेश्चन में अच्छी तरह से इसे एक्सप्लेन करके आया हूं। आई होप अब इस बार ये आप इसका करेक्ट आंसर देंगे। तो दोस्तों यहां पर आपके सामने चार ऑप्शन है, मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको ये एक्सप्लेन कर दिया है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है दोस्तों सी, बैकस जो है वो गॉड ऑफ वाइन है दोस्तों, ये Comus के फादर हैं। और ये जो है सिर्फ जो है इनकी मदर है जो लोगों को अपने जादू से एनिमल्स में चेंज करती है। क्वेश्चन नंबर 9 है दोस्तों, the age of Milton had three kinds of poets. Age of Milton जो थी वो उसके अंदर दोस्तों तीन तरह के पोएट्स थे। आपके सामने दोस्तों चार ऑप्शंस हैं, तो आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है कि ये कौन से तीन तरह के पोएट थे जो एज ऑफ मिल्टन के अंतर्गत आते थे। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं इसका करेक्ट आंसर जो है वो इसका आंसर है बी। बी जो है इसका करेक्ट आंसर है मेटाफिजिकल पोएट्स, कैवेलियर पोएट और प्यूरिटन पोएट जो थे वो एज ऑफ मिल्टन के अंदर आते थे। जो कैवेलियर हैं दोस्तों ये चार्ल्स वन को सपोर्ट करते थे और प्यूरिटन्स जो हैं दोस्तों वो मोनार्की को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते थे। तो बी इसका दोस्तों करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 10 है, John Milton belongs to. John Milton किस कैटेगरी के पोएट्स से बिलोंग करते थे? जैसा कि मैंने आपको बताया क्वेश्चन नंबर 9 के अंदर कि जॉन मिल्टन के टाइम पर यानी कि जो एज ऑफ मिल्टन थी उसमें तीन तरह के पोएट्स थे, प्यूरिटन, मेटाफिजिकल और कैवेलियर। ठीक है, तो क्लासिकल इसका तो हो ही नहीं सकता, मैंने आपको पहले ही बता दिया है क्वेश्चन नंबर 9 में, तो ये तो हो ही नहीं सकता। अब इन तीनों में से आपको बताना है कि जॉन मिल्टन किस कैटेगरी के पोएट से बिलोंग करते थे। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है प्यूरिटन। जॉन मिल्टन प्यूरिटन थे, वो चाहते थे कि जो इंग्लैंड में मोनार्की है वो ना आए, ये ओलिवर क्रोमवेल को सपोर्ट करते थे। I hope दोस्तों ये क्वेश्चन जो है 10 थे, 10 के 10 क्वेश्चन आपको समझ में आए हैं। आप मुझे कमेंट्स में ये बता सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चंस जो हैं सही रहे। मिलते हैं दोस्तों अगले पार्ट में इसके, तब तक के लिए जय हिंद।